राहुल गांधी ने एक सब्था में चार बार लिया ऐश्वरे राए का नाम अब बोले नास्ती हुई निकलेंगी होने लगे ट्रोल कॉंग्रिस नेता राहुल गांदी ने पिछले कुछ दिनों में चार बार अपने भाशन में बॉल्वोरी स्टार अमिता बच्चन और उनकी एक्ट्रिस बहू एश्वरे राय बच्चन का जिक्र किया है उन्होंने पिएम नरेंद्र मोदी के आलोचना करती हूँ मंगलवार को कहा कि आपको आयोध्या में अमिता बच्चन और एश्वरे राय को देखा लेकिन गरीब लोगों को वहां नहीं बुलाया राहुल गांदी ने एक सब्ता में चार बार एश्वरे राय का जिक्र राम मंदिर को लेकर किया है दिल्चस्प बात ये है कि एश्वरे राय राम लिला की प्रान प्रतिष्ठा के आयोजन में योध्याग गई भी नहीं थी ऐसे में उनका नाम लेकर नरिंद मोली शरकार पर निसाना साधने वाले राहुल गांदी को एक वर्ग ट्वीटर पर शोड़ भी कर रहा है भारत चोड़ो यातरा पर निकली राहुल गांदी ने मंगलवार को कहा कि राम लिला की प्रतिष्ठा में अरव पति लोग को बलाए गया लेकिन देश के आदिवासी गरी और पिछा को दूर ही रखा गया राहुल गांदी ने कहा कि सायोजन में तो देश की राष्ठपती तब को नहीं बलाए गया ये इन वर्गों के लिए अपमान जैसा था पताफगर जले के रामपर खास किंद्रा चौक में जनसभा को संबोधित करते हुए राहुल गांदी ने कहा क्यों ध्योग पतियों और आमिता बचन को आमंत्रित करके मोधी सरकार नहीं संकेत दिया कि देश की 73 फिज्टी आबादी की उनकी नजर में कोई एहमित नहीं है यही नहीं और रैली में राहुल गांदी ने यहां तक कह दिया कि मीडिया में भी आपकी आवास सुनाई देती मीडिया पूरे दिन नरेंद्र मोधी को दिखाता है और फिर कभी ऐश्वर राय नाश्ती हुई दिखेगी दूर सी तरह अमिता बचन बले-बले करते हुए न नाम लेते हुए मोधी सरकार पर हमला बोल रही हैं एक कारुकरा में तो राहुल गांदी ने शीख जिंग के नाम के लड़कों को अपना पास बलाकर खड़ा किया और फिर उसे बाचीत के आदार पर मोधी सरकार पर हमला बोला राहुल गांदी ने कहा प्र लोग Koreans का भठक प्रमोत तिवारी की ही बेटी है